नमस्कार दोस्तों, आज है 14 सितंबर 2018 और हम डिस्कस करने जा रहे हैं आज का करंट अफेयर। इस सेक्शन के अंतर्गत हम उन सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर के प्रश्नों को डिस्कस करते हैं जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। इसका Pdf भी हम आपको देते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। वहां जाकर आप telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिससे आसानी से आपको डेली का डेली Pdf मिल जाया करे और आप आसानी से इन चीज़ों को रिवाइज कर सकें और डिटेल में स्टडी कर सकें। मैं om pandey, आपका गाइड, आपका दोस्त। चलिए शुरू करते हैं और लेते हैं पहला प्रश्न। हाल में प्रोफेसर विजय शंकर व्यास का निधन हो गया। वे थे, ये एक कृषि अर्थशास्त्री थे। ए ऑप्शन इसका सही है, लेकिन इनके बारे में और कुछ महत्वपूर्ण सूचनाएं जो आपको जाननी चाहिए। ये प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार समिति के सदस्य थे और ये आईआईएम अहमदाबाद और विकास अध्ययन संस्थान आईडीएस जयपुर के निदेशक भी रहे हैं। विश्व बैंक की कृषि और ग्रामीण विकास विभाग में एक वरिष्ठ सलाहकार के रूप में भी इन्होंने कार्य किया है। अटल बिहारी वाजपेयी जी और मनमोहन सिंह जी की जो सरकार थी उसमें ये आर्थिक सलाहकार समिति के सदस्य थे और नाबार्ड के गठन से भी ये जुड़े थे। इस तरह इनका बहुत महत्वपूर्ण स्थान था हमारी एग्रीकल्चर पॉलिसीज में और अन्य डेवलपमेंट्स के क्षेत्र में, जहां पर सलाहकार के तौर पर इन्होंने कार्य किया। अगला प्रश्न है, भारत, ईरान और अफगानिस्तान अपनी पहली त्रिपक्षीय बैठक कहां पर आयोजित की है? इन्होंने कहां पर आयोजित की है? तो इसका उत्तर है काबुल, अफगानिस्तान। डी ऑप्शन इसमें सही है। पहली त्रिपक्षीय बैठक जो आयोजित हुई है इसमें चाबहार बंदरगाह परियोजना के कार्यान्वयन और आतंकवाद विरोधी सहयोग को गहरा बनाने के तरीकों सहित कई अन्य मुद्दों पर चर्चा की गई है। और हमारे यहाँ के विदेश सचिव विजय गोखले ने प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किया है, जो भारत का प्रतिनिधिमंडल था। ईरानी दल की अध्यक्षता वहां के विदेश मंत्री अब्बास अराकजी ने की है और अफगान के उप विदेश मंत्री हेममत खलील करजई ने बैठक की अध्यक्षता की है। ईरान की राजधानी की अगर हम बात करें तो ये तेहरान है, मुद्रा ईरानी रियाल है। अफगानिस्तान की राजधानी देखें तो काबुल है और मुद्रा यहाँ की अफगान अफगानी है। और भारत तीसरा पक्ष था, उसके बारे में आप जानते हैं। भारत की राजधानी बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको सही से पता है। और यहाँ की मुद्रा रुपया है, ये भी आपको पता है। अगला प्रश्न है, तकनीकी और आर्थिक सहयोग आईआरआईजीसी टेक पर तेईसवें भारत रूस अंतर सरकारी आयोग की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व कौन करेगा? और ये प्रतिनिधित्व कर रही हैं sushma swaraj. sushma swaraj हमारी विदेश मंत्री। बी ऑप्शन इसमें सही है। इस बार देखें तो sushma swaraj एक साल के अंदर 11 महीने के अंदर तीसरी बार रूस की यात्रा पर हैं और विदेश मंत्री sushma swaraj को दो दिवसीय यात्रा के लिए मास्को रूस के लिए ये रवाना जो हुई हैं, इसमें इसी में पार्टिसिपेट करना है। sushma swaraj और रूसी संघ की उप प्रधानमंत्री यूरी बोरिसोव द्वारा इसकी सह अध्यक्षता की जाएगी। आईआरआईजीसी टेक एक अस्थायी निकाय है, अस्थायी निकाय है जो सालाना निवेश, द्विपक्षीय व्यापार, विज्ञान और प्रौद्योगिकी, संस्कृति और आपसी हित के अन्य मुद्दों के क्षेत्र में द्विपक्षीय सहयोग की चल रही गतिविधियों को पूर्ण और समीक्षा करने समीक्षा करता है और पूर्ण करने के लिए कोशिश करता है उसका क्रियान्वयन कैसे हो पाए।
इसके बारे में थोड़ी सी कुछ जानकारियां और हम ले लें। इसका फुल फॉर्म है India Russia intergovernmental commission on technical and economic cooperation. RIGC tech की बात हम कर रहे हैं। आईआरजीसी टेक की पिछली बैठक देखें तो ये दिसंबर 2017 में दिल्ली में हुई थी। रूस में ये हो रही है। रूस की राजधानी मास्को है, यहाँ की मुद्रा रूबल है और राष्ट्रपति के बारे में हम अभी दो दिन पहले भी चर्चा किए थे, व्लादिमीर पुतिन है। चौथी बार इन्होंने शपथ ली है राष्ट्रपति पद की, यही प्रश्न हमने डिस्कस किया था। अगला प्रश्न है, चौथा प्रश्न, एचडीएफसी लाइफ ने किसे अपने नए प्रबंध निदेशक और सीईओ के रूप में नियुक्त किया? तो ये हैं विभा पडलकर। विभा पडलकर, बी ऑप्शन सही है। इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी और हम लेते हैं। अमिताभ चौधरी के एक्सिस बैंक के प्रमुख बनने पर एचडीएफसी लाइफ से इस्तीफा देने के बाद यह पद खाली हो गया था। तीन वर्ष की अवधि के लिए विभा को इस पर नियुक्त किया गया है प्रबंध निदेशक और सीईओ के पद पर। नियुक्ति की शर्तें शेयरधारकों और भारत के बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण द्वारा अनुमोदन के अधीन है और अपनी पदोन्नति से पहले पडालकर बीमाकर्ता की मुख्य वित्तीय अधिकारी सीएफओ और कार्यकारी निदेशक थी। पडलकर 2011 में आईसीएआई को सीएफओ वुमेन ऑफ ईयर पुरस्कार और 2013 में वित्तीय नियंत्रण, अनुपालन और कारपोरेट शासन में उत्कृष्टता के लिए इनको सम्मानित किया जा चुका है। एचडीएफसी के एमडी अगर हम देखें, जो पूरा कंप्लीट बैंक है, ये तो हम बात कर रहे थे लाइफ की, एचडीएफसी लाइफ में विभा आ गई हैं, लेकिन एचडीएफसी बैंक के एमडी देखें तो ये आदित्य पुरी हैं और एचडीएफसी बैंक का मुख्यालय कहाँ है अगर आपसे पूछा जाए तो ये मुंबई में है। लगभग सभी महत्वपूर्ण बैंकों का मुख्यालय मुंबई में, लेकिन सबका नहीं। एक दिन हम लिस्ट पूरी डिस्कस कर लेंगे जिससे आपकी ये तैयारी हो जाए कि कौन से बैंक का मुख्यालय कहाँ है। पांचवा प्रश्न है, सुशासन पर दो दिवसीय क्षेत्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है और इसका उत्तर है बी, भोपाल में किया गया। प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग, भारत सरकार और मध्य प्रदेश सरकार, ये तीनों लोग मिलकर बारह राज्यों और दो केंद्र शासित प्रदेशों के प्रतिनिधियों के साथ सुशासन पर यह दिवसीय क्षेत्रीय सम्मेलन का यहाँ पे शुभारंभ हुआ और समापन भी होगा जब शुभारंभ हुआ है। ये जो दो दिवसीय सम्मेलन है इसमें पांच तकनीकी सत्र होंगे जिनके विषयों में शामिल है आईसीटी, सक्षम शिक्षा, कृषि, लोक सेवा और शिकायत प्रबंधन और सुशासन पहल। ये पांच टॉपिक हैं। अगर मेंस में आपसे लिखने कहीं पूछा जाता है, सुशासन पे कुछ आ जाता है, तो इन पांचों चीजों को आप शामिल कर सकते हैं और इसका जिक्र कर सकते हैं। मध्य प्रदेश में हो रहा है, वहां के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं। राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल। अगला प्रश्न है, इस्पात मंत्रालय ने पहली बार राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में उनके योगदान के लिए कितनी कंपनियों को पुरस्कृत किया? तो ये कंपनी 26 है। 26 कंपनियों को इस्पात मंत्रालय ने पुरस्कृत किया है। इस्पात मंत्रालय ने ऐसा पहली बार किया है। ये मिनी स्टील कंपनियां हैं 26 जो पुरस्कृत हुई हैं। नई दिल्ली में एक समारोह में जो हमारे इस्पात मंत्री हैं कौन? चौधरी वीरेंद्र सिंह, उन्होंने ये पुरस्कार दिए। बारह कंपनियों को उनके प्रदर्शन के लिए 2016-17 में, जबकि 14 कंपनियों को सिल्वर सर्टिफिकेट से सम्मानित किया गया है और 12 को गोल्ड से सम्मानित किया गया। तो बारह, चौबीस, बारह और चौदह, छब्बीस कंपनियां टोटल हैं।
अगर स्टील की हम बात करें तो भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक देश है। तीसरा, याद रखिएगा, डायरेक्ट प्रश्न यहां से पूछा जाता है। और भारत की सकल घरेलू उत्पाद में दो प्रतिशत से अधिक स्टील का योगदान है और पूरी अर्थव्यवस्था में रोजगार उत्पादन का एक पुण्य चक्र ये बनाता है। चौधरी बीरेंद्र सिंह वर्तमान में भारत के इस्पात मंत्री हैं, पहले भी अभी हम आपको बता चुके हैं। अगला प्रश्न है, 2017 में कुपोषण 10 वर्षों में सबसे अधिक रहा, किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था ने यह रिपोर्ट जारी की, ऐसा किसने कहा है? तो ये कहा है संयुक्त राष्ट्र संघ ने। विश्व स्वास्थ्य संगठन आप मत टिक कीजिएगा, संयुक्त राष्ट्र संघ की एक रिपोर्ट आई है, उसमें ऐसा कहा गया है दुनिया में खाद्य सुरक्षा और पोषण की स्थिति पर यह संयुक्त राष्ट्र की एक रिपोर्ट थी, उसमें ऐसी बात कही गई। इसने कुछ और बातें बताई। इसने कहा प्रति नौ लोगों में से एक के पास खाने के लिए पर्याप्त भोजन नहीं है। वयस्क मोटापे के संबंध में रिपोर्ट में प्रकाश डाला गया और कहा गया कि इसकी स्थिति और बदतर होती जा रही है और दुनिया में आठ वयस्कों में से एक से अधिक वयस्क अपने स्वास्थ्य को अधिक वजन के कारण खतरे में डाल रहे हैं, यानी कि मोटापा उनकी स्वास्थ्य समस्या का प्रमुख कारण है। छह सौ बहत्तर मिलियन से अधिक ऐसे लोगों की संख्या है। और संयुक्त राष्ट्र के महासचिव एंटोनियो गुटेरेस हैं, अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए। और संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। न्यूयॉर्क कहाँ है? संयुक्त राज्य अमेरिका में। अगला प्रश्न है, आईओटी सेवा प्रदाता अनलिमिट ने भारत भर में उद्यम ग्राहकों को व्यापक इंटरनेट ऑफ थिंग्स आईओटी समाधान और सेवाओं की पेशकश करने के लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया? तो ये कंपनी है बीएसएनएल। बीएसएनएल के साथ समझौता किया है। इंटरनेट ऑफ थिंग का आजकल जमाना है, आप देख रहे हैं सब कुछ auto controlled, voice control, voice command आप देते हैं आपका खाना गर्म हो जाता है, वॉइस कमांड आप देते हैं आपके घर का लॉक खुल जाता है, वॉइस कमांड आप देते हैं आपके घर के कैमरे ऑन हो जाते हैं और आप देख सकते हैं कि क्या गतिविधियां वहां पर चल रही हैं। ऐसे में अनलिमिट और बीएसएनएल ने एक समझौता किया है। अनलिमिट ये जो सुविधाएं उपलब्ध कराएगी बीएसएनएल के साथ मिलकर, ये भारत भर में उद्यम ग्राहकों को व्यापक इंटरनेट ऑफ थिंग और समाधान सेवाओं को उपलब्ध कराएगी। और ये जो साझेदारी है इसके बारे में ये माना जा रहा है कि इससे हमारे यहाँ आईओटी का काफ़ी विकास होगा। समाधान और सेवाओं की प्रतिबंधित कनेक्टिविटी, प्लेटफॉर्म और डिवाइस प्रबंधन को सक्षम करने और उद्योगों के ग्राहकों को अग्रिम विश्लेषण इसमें शामिल है जो कि ये लोग करेंगे। बीएसएनएल के बारे में अगर हम बात करें तो 15 सितंबर 2000 को निगमित ये किया गया था। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और बीएसएनएल के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक भी आपसे कभी पूछे जा सकते हैं, तो यह है अनुपम श्रीवास्तव। अगला प्रश्न है, नौवां प्रश्न, हाल में किस सरकार ने राज्य में ई सिगरेट पर प्रतिबंध लगा दिया है? और ये राज्य है तमिलनाडु। डी ऑप्शन इसका सही है।
ई सिगरेट पर जो ये प्रतिबंध लगाया गया है, इसमें इन्होंने एक तर्क दिया कि लोग कहते हैं कि ये ई सिगरेट कम नुकसान करती है, लेकिन ऐसा नहीं है। बीड़ी और सिगरेट से कम हानिकारक ये नहीं है, ये मिथक है। जब मिथक बोल दिया यानी कि ऐसा नहीं है। यह प्रतिबंध ई सिगरेट के वितरण, व्यापार, प्रदर्शन, विपणन, विज्ञापन, उपयोग और आयात को कवर करेगा, यानी कि हर तरह से इसको बैन करने की कोशिश की जाएगी। अगला प्रश्न है, छियालीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में राष्ट्रपति ने किसके नियुक्ति को मंजूरी प्रदान कर दी? अभी हमने चार दिन पहले एक क्वेश्चन डिस्कस किया था कि कौन बनेगा छियालीसवां मुख्य न्यायाधीश। पैंतालीसवां आप जानते हैं दीपक मिश्रा जी हैं, जो पहला ऑप्शन दिया हुआ है ये फोर्टी फिफ्थ है। और अब ये बनेंगे ranjan gogoi जी, ये बी ऑप्शन इसका सही है। छियालीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में इनकी नियुक्ति होगी। राष्ट्रपति ने इसको संस्तुति दे दी है, अनुमति प्रदान कर दी है, मंजूरी दे दी है, जो भी आप कह लें। चौसठ साल के ये हैं और दो अक्टूबर को दीपक मिश्रा जी रिटायर हो जाएंगे, तीन अक्टूबर को ये शपथ लेंगे। शपथ कौन दिलवाता है, एक प्रश्न यह है। तो भारत का राष्ट्रपति ही भारत के उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को पद व गोपनीयता की शपथ दिलवाता है। ये जो ranjan gogoi जी हैं, इनके बारे में जो भी इंफॉर्मेशन हमने डिस्कस की थी उसमें एक एडिशनल इंफॉर्मेशन आज जान लीजिए आप लोग कि एक पूर्व न्यायाधीश को अवमानना नोटिस जारी करने वाले कोर्ट के पहले न्यायाधीश हैं, है ना। ऐसा किसी न्यायाधीश ने अभी तक नहीं किया था। सौम्या रेप मर्डर मामले में पूर्व जस्टिस मार्कंडे काटजू की टिप्पणी को लेकर उन्हें नोटिस जारी किया गया था और वो इन्होंने ही जारी किया था। इसके अलावा गोगोई ने आरुषि तलवार मामले में भी फैसला सुनाया है, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखना है आपको। और सत्रह नवंबर दो हज़ार उन्नीस तक इनका कार्यकाल होगा, ये भी आप याद रखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगला प्रश्न है ग्यारहवां प्रश्न, एविएशन नेटवर्क रूट्स के विश्लेषण के मुताबिक वर्ष दो हज़ार सत्रह में दुनिया का सबसे व्यस्त एयर रूट रहा। कौन सा एयर रूट सबसे व्यस्त रहा? तो ये रहा है Seoul Jeju air route. Seoul कहाँ है ये कमेंट बॉक्स में आप लोग बताएंगे, सिंपल सा प्रश्न है। और भारत का जो एयर रूट है जो सबसे व्यस्ततम रहा है वो दिल्ली बेंगलुरु एयर रेट है, एयर रूट है और इसका पांचवा स्थान रहा है। देखिए मैप में आप देखिए ये दिल्ली है और बेंगलुरु नहीं, सॉरी मैं गलत बोल गया, दिल्ली बेंगलुरु नहीं, दिल्ली मुंबई, दिल्ली बेंगलुरु तो मैंने ऑप्शन में इसलिए लिखा था कि आप लोग कंफ्यूज होकर उत्तर कैसे देते हैं ये बताने के लिए। देखिए यहाँ पर मुंबई दिल्ली लिखा है और बेंगलुरु दिल्ली लिखा है, तो आप लोग सोचेंगे इन्हीं में से कोई होगा इसीलिए पूछा जा रहा है, तो ये दोनों गलत है। ये सियोल जेजू सही है और मुंबई दिल्ली का फिफ्थ पोजीशन रहा है। इसी को मैंने मैप में देखिए यहाँ पे दिखाया है, ये दिल्ली है और ये आपका मुंबई है। यहाँ से यहाँ तक का जो भारत का एयर रूट है वो सबसे व्यस्त रहा है। मैप में आप इसको देख लीजिए। और दो हज़ार सत्रह की ये बात हो रही है। मुंबई दिल्ली के बीच में इकहत्तर दशमलव दो नौ लाख यानी इकहत्तर लाख से ज़्यादा लोगों ने यात्रा की, और जबकि जो प्रथम पोजीशन पर रहा है सियोल से जेजू का मार्ग, उसमें एक करोड़ चौंतीस लाख लोगों ने यात्रा की है, ठीक है ना, इन दो एयरपोर्ट्स के बीच में। तो ये आपको ध्यान में रखना है। अंतिम प्रश्न है, होमोसेपियंस मानव द्वारा बनाई गई सबसे पुरानी ज्ञात कलाकृति या आर्ट कहां मिली है? तो ये मिली है दक्षिण अफ्रीका में, ठीक है ना, दक्षिण अफ्रीका, सी ऑप्शन इसका सही है।
इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी और, ये कलाकृति जो यहाँ पे पिक दी हुई है कुछ ऐसी ही है। पुरातत्वविदों को दक्षिण अफ्रीका की ब्लामबोस गुफा में, तो ये नाम याद रखिएगा, ये ब्लामबोस गुफा कहाँ है? दक्षिण अफ्रीका में। होमोसेपियंस द्वारा बनाई गई सबसे पुरानी ज्ञात कलाकृति मिली है जो हैशटैग जैसी दिख रही है। अब आप ये ना कहिएगा कि हैशटैग तभी पहले ही होमोसेपियंस ने ही बना दिया था, ये जो हैशटैग हम लोग आजकल यूज कर रहे हैं, ठीक है ना, ऐसा कुछ है। लाल ओकर यानी प्राकृतिक मिट्टी से बनाई गई है ये, और कलाकृति सत्तर हजार से दस हजार, सत्तर हजार से दस हजार नहीं, ये एक लाख, सत्तर हजार से एक लाख वर्ष पुरानी बताई जा रही है। सत्तर हजार से एक लाख वर्ष पुरानी के बीच बात की जा रही है कि ऐसा हो सकता है कि इतनी पुरानी ये हो। इससे पहले अफ्रीका, यूरोप और दक्षिण पूर्व एशिया में मिले रेखाचित्र तीस हजार वर्ष पुराने थे, तो ये अब तक की सबसे पुरानी मानी जा रही है, ठीक है ना। आज का करंट अफेयर यहीं समाप्त होता है। अब हम देख लेते हैं रिवीजन के प्रश्न जो आपको उत्तर देने होते हैं कमेंट बॉक्स में। पहला प्रश्न है जिसका उत्तर आपको देना है, वोस्टेक 2018 क्या है? कमेंट बॉक्स में बताइएगा। देश भर में स्वच्छता ही सेवा कार्यक्रम का आयोजन कब किया जाएगा? कल ये सब कुछ हमने डिस्कस किया था, कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर दीजिएगा। और तीसरा प्रश्न है, भारतीय रेल के ब्रॉड गेज नेटवर्क का सौ फीसदी विद्युतीकरण किए जाने का लक्ष्य रखा गया है, कब, किस वर्ष तक? इसका भी उत्तर आपको देना है। अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो आप उसको जरूर लाइक करें, अगर और अच्छा लग रहा है तो इसको शेयर भी आप कर सकते हैं। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि ऐसे वीडियो आपको मिलते रहें। बेल आइकॉन भी आप प्रेस कर दीजिए जिससे नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो जाए। Pdf के बारे में पहले ही बता चुका हूं, डाउनलोड करने के लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे रखा है, वहां से जाकर उसको आप ओपन करिए। कुछ लोग पूछते हैं टेलीग्राम क्या है, तो आप प्ले स्टोर में जाके टेलीग्राम ऐप डाउनलोड कीजिए और उसके बाद में आप एक अपना कोई नंबर डाल के उसको एक्टिवेट कर लीजिए। फिर जैसे ही इस लिंक पे आप क्लिक करेंगे आपके टेलीग्राम में ये खुल जाएगा और वहां से इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। IAS Prep चैनल को या जो भी चैनल आपको ज्वाइन करना है, दो चैनल हैं हमारे, एक एग्जाम ट्यूबर है और एक IAS Prep है, दोनों पे Pdf उपलब्ध कराया जाता है। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए good bye, thank you, all the best.